है सर आज मेरा फास्ट है, वो भी तो होता है एक। अगर लॉजिकली सोचें तो आप उसको डिराइव कर सकते हैं। नीचे मैंने लिखा है हमारा तो भाई नौ दिन का फास्ट है, नवदुर्गा है तो हमारा तो नौ दिन का फास्ट है, वो भी तो यही होता है। अपने नियम कानून इंद्रियों पर कंट्रोल करना, डटे रहना, ये नहीं कि सामने गोलगप्पे वाला दिखा चलो फास्ट तो बाद में रखते हैं, भैया कैसे दिए। नमस्कार, this is Kapil Dev Sharma and I once again welcome you to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma in another video on adverbs in English. इससे पहले मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में टाइप्स ऑफ adverbs मार्क कर दिए थे कि कैसे ये Noun, Pronoun और इंटरजेक्शंस को छोड़कर बाकी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच को मॉडिफाई कर सकती हैं, चाहे वो एडजेक्टिव हो, वर्ब है, एडवर्ब है, प्रीपोजिशन है, कंजंक्शन है या पूरा सेंटेंस भी हो सकता है। इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो में मार्क किया था कैसे वो manner, place, time, frequency, affirmation, negation दिखा सकते हैं, types of adverbs, the simple adverbs. और उसके नेक्स्ट वीडियो में जब आप इनसे प्रश्न पूछते हैं इंटरोगेटिव adverbs, और जब आप इनसे रिलेट करते हैं तब इनको रिलेटिव adverbs कहा जाता है। और लास्ट वीडियो में आपको मार्क किया कि जिसे हम हमेशा डेफिनेट आर्टिकल कहते रहते हैं द, वो इंग्लिश में कभी-कभी एडवर्ब भी हो जाती है, बशर्ते आपने किसी एडजेक्टिव या एडवर्ब को मॉडिफाई किया हो। कैसे, तो वो आप लास्ट वीडियो में चेक कर सकते हैं। तो इस वर्ब की, एडवर्ब की Playlist, हम सॉरी एडवर्ब की Playlist में adverbs के सारे वीडियोस हैं और कई बार आप ही की कमेंट आती है सर ये वीडियोस भाई ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड हैं, तो मुझे शुरू में जरूर कहना पड़ता है जो कोई भी नया हो I want से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वो आप खुद देख लोगे अपने हिसाब से, इतने लोगों ने कर ही लिया। अगर कंटेंट ठीक लगे तो आप एक बार Playlist सेक्शन में चेक कर लीजिएगा, आपको बहुत कुछ इसके अलावा भी मिल जाएगा। ऑलमोस्ट पूरी Grammar अवेलेबल है अभी तक, जो नहीं है वो आपको आगे मिल जाएंगे। Vocabulary अपने रूट वर्ड्स के साथ में, इडियम फ्रेजेस, वन वर्ड्स भी मौजूद हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मैंने लगभग तीन चार साल के तो अपने चैनल पर करा दिए हैं, चाहे वो सीडीएस है, एसएससी सीजीएल हो, स्टेनो है, सीएचएसएल है या कोई भी एग्जामिनेशन क्यों ना हो। हाँ, कुछ वीडियो आपके बेसिक्स को इंप्रूव करने के लिए पैराजम्बल्स, आरसी, क्लोज टेस्ट के भी मौजूद हैं, तो एक बार Playlist सेक्शन ओपन करिएगा, आपको Noun, पूरी playlist, pronoun, adjective, time and tense, articles, verbs, हर चीज Playlist में मिल जाएगी। एक बार चेक कर सकते हैं आपके एग्जामिनेशंस के लिए क्या चीज बेनिफिशियल है। एसएससी के एग्जाम्स वापस आ चुके हैं 2022 के। आप मेरे साथ पढ़ना चाहें can download my app English by Kapil Dev Sharma, same नाम से available on Google Play Store. Live foundation batch में आ सकते हैं, स्टेनो की भी वैकेंसी आ चुकी है, तो आइए जरा मिलते हैं आपसे। आप चाहें तो सारे वीडियोस एक साथ भी एक्सेस कर सकते हैं और अगले छह महीने में होने वाले किसी भी एग्जामिनेशन के लिए आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं on my app in this new foundation course at my app.
आपको सारी क्लासेस रहेंगी Grammar की, पूरी English Grammar पढ़ाई जाएगी, बहुत सारी क्लासेस Vocabulary की और आरसी क्लोज टेस्ट पैराजम्बल्स की भी क्लासेस रहेंगी। लाइव क्लासेस हैं, आप लाइव डाउट पूछ सकते हैं, रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल हैं, जब चाहें जितनी बार चाहें देख सकते हैं, और नोट्स यानी पीडीएफ भी आपको अवेलेबल है। So can catch me, download the app englishbykapildevsharma now. बाकी चीजें आप देख लेना, आगे बात बात कर लेंगे कि Music Channel है, ट्विटर, Instagram, फेसबुक, जो आप चाहें। हाँ, as a teacher I teach at India's largest online learning platform Unacademy, जहां पर मैं बैंकिंग में प्लस और वेरीफाइड एजुकेटर हूं। आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं। और अगर आप किसी और भी चीज़ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो सेम कोड कपिल सर से फ्लैट 10% डिस्काउंट भी पा सकते हैं at Unacademy for bank, SSC, UPSC, NDA, defence, air force, navy और किसी भी स्ट्रीम के लिए। तो एक बार चेक कर सकते हैं मेरे लिए या फिर किसी भी सेक्शन के लिए। और प्रमोशन नहीं, दिल से कहूंगा, शाम 5 बजे की जगह अब 4 बजे फ्री क्लास डेली रहती है। जिन लोगों को पढ़ना है मेरे साथ पढ़ सकते हैं, free of cost. Previous year paper मैं रोज सॉल्व कराता हूं, चाहे वो आईबीपीएस क्लार्क है, एसबीआई क्लार्क है, आईबीपीएस पीओ है, एसबीआई पीओ है, ईटीसी। डेली शाम 4 बजे टेलीग्राम से आपको लिंक मिल जाएगी, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक में भी पिंड है और डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं Kapil Dev Sharma Unacademy के ही यूट्यूब चैनल बैंक प्रो पर। अगर आप बैंक एंड रेगुलेटरी बॉडीज के लिए पढ़ते हैं तो शाम 5 बजे Grammar की क्लासेस शाम 6:30 बजे Unacademy प्लस पर रहती है और 8 बजे प्रैक्टिस सेशंस रहते हैं। और जो आपसे कहा रात 10 बजे मेरी ऐप पर भी क्लास रहती है। तो आप डेली फ्री मेरे साथ पढ़ें, हम्बल रिक्वेस्ट है, शाम 4 बजे would love to see you out there. ये मैंने पढ़ा दिया था। Adverbs Noun को मॉडिफाई नहीं करेंगे, उनको तो Adjective मॉडिफाई कर सकते हैं। प्रोनाउंस को मॉडिफाई नहीं करेंगे, उनको Adjective मॉडिफाई कर लेते हैं। बाकी adverbs adjectives को, Verbs को, adverbs को, प्रीपोजिशंस को और पूरे के पूरे Sentence को भी मॉडिफाई कर सकती हैं। और इसके टाइप्स वगैरह आपको बता दिए, simple adverbs, manner, place, time, frequency, reason, ETC. पूछेंगे तो रिलेटिव और प्रश्न पूछेंगे तो इनको इंटरोगेटिव एडवर्ब कहा जाता है। आइए बात करते हैं use of adjectives as adverbs और use of adverbs as adjectives, vice versa. मेरे ही चैनल पर जो Videos अवेलेबल हैं अभी तक, उनमें से सबसे ज्यादा देखे जाने वाले Videos में से ये दो वीडियो भी हैं, use of nouns as adjectives, the Kapil Sharma show, the Modi government, the Virat Kohli team. नहीं देखा है जरूर देखिएगा, आपको बहुत कुछ मिल जाएगा। And use of pronouns as adjectives, आप ही लोगों ने उनको बहुत ज्यादा व्यू किया है तो मैं जरूर मानूंगा कि उसमें कंटेंट अवेलेबल अच्छा है। सेम कंटेंट आपको यहां भी मिल जाएगा कि कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो Adjective है कि एडवर्ब है इन द सेम Sentence, क्योंकि Sentence की डिपेंडेंसी ही उसकी Grammar दिखाती है। शब्दों को रटेंगे तो मैंने तो बहुत कम लिखे हैं English में, बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो Adjective और एडवर्ब दोनों का ही काम कर लेते हैं। ठीक है, <clears throat> थोड़ा सा वॉइस प्रॉब्लम माफ करना। सुबह 7 बजे से क्लास लेते लेते रात 3:30 बजे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं, तो उतना थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा।
चलिए ये बात करते हैं लॉजिकली जो आपको स्लाइड मार्क की उन्हीं के साथ में कि Noun और Pronoun दोनों को ही मॉडिफाई करने का काम एक Adjective का होता है। She is a beautiful girl, he is a rich man, तो Noun को मॉडिफाई करना है Adjective लगा देंगे, ब्यूटीफुल रिच Adjectives. मैं पढ़ा चुका हूं, रिकॉल कर रहा हूं, कोई नया हो तो आप फ्रेश फॉर्म में भी देख सकते हैं। और अगर बाकी चीजों को मॉडिफाई करना है, किसी Adjective को, किसी वर्ब को, किसी एडवर्ब को, तो वो काम फिर एक एडवर्ब कर लेती है। तो मैं दो लाइन लिख लेता हूं रफली अपनी तरफ से कि आप सुंदर हैं, she is beautiful, पर आप सुंदरता से लिखते हैं, she writes. अब इस केस में ब्यूटीफुल नहीं हो पाएगा, she writes आपको एडवर्ब ही लगानी पड़ेगी, ब्यूटीफुली। तो बस लॉजिकल सी बात है, अगर मुझे Noun मॉडिफाई करनी है तो मुझे Adjective रखना पड़ेगा, अगर मुझे वर्ब मॉडिफाई या कोई और पार्ट ऑफ स्पीच मॉडिफाई करना है तो एडवर्ब रखनी पड़ेगी। यहां पर बड़ा आसान हो जाता है। एक चीज दिल से कहूंगा, स्कूल में हमें रटा दिया जाता है कि देखो बेटा जिस शब्द के लास्ट में एल वाई लगा है वो एडवर्ब होती है। आप सबको रटाया गया या आपने खुद रटा कि जिस शब्द के आखिर में एल वाई लगा है वो एडवर्ब होती है, ठीक है, पर वो पूरी जानकारी नहीं है। मैं आपको हंड्रेड्स ऑफ वर्ड्स ऑब्वियसली किसी वीडियो में अपलोड कर दूंगा कि ये सारे शब्दों के लास्ट में एल वाई है, पर ये सारे के सारे Adjective होते हैं या Adjective की तरह भी काम कर लेते हैं। चार छह आप इसमें देख लेंगे, एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। और इस वीडियो में आप जितने शब्द देखेंगे, मैं तो एवं ही दिमाग में आगे बोल रहा हूं कि उनमें से शायद किसी में भी लास्ट में एल वाई नहीं है, पर वो सारी की सारी एडवर्ब है। तो रिक्वेस्ट है, रटने से पहले सेंटेंस में देखिए उसने काम क्या किया है के अकॉर्डिंग आप उसे एडवर्ब और Adjective कह सकते हैं। एल वाई लगाकर Adjective भी बनते हैं और बिना एल वाई के भी बहुत सारी adverbs English में होती हैं। आओ जरा काम करा के देखते हैं। मैंने रफली दो दो पेयर में एग्जाम्पल लिखे हैं। First one, I have a fast car. Parsing आप कर सकते हैं, आई Pronoun है, हैव वर्ब है, कार ऑब्वियसली Noun है, उसका ऑब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट Noun Pronoun ही होते हैं। अब मेरे पास गाड़ी तो है, कार है, महंगी गाड़ी है, सस्ती गाड़ी है, लाल गाड़ी है, ब्लैक गाड़ी है, अच्छी गाड़ी है, छोटी गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है। कार को आप मॉडिफाई करोगे, एक Noun को मॉडिफाई करोगे तो वो काम एक सिर्फ Adjective कर सकता है। तो fast in the very first statement मतलब वही है, तेज दिखाने के सेंस में, परंतु एक Adjective है modifying the upcoming noun after this. यार उसको हमेशा फास्ट फूड ही पसंद है, कितनी बार बोल दिया भाई हेल्दी नहीं होता, नहीं खाना फास्ट फूड ही है। He always prefers fast food. Food वापस Noun है, खाना पीना, और Noun को मॉडिफाई अगर आप करेंगे तो वो काम सिर्फ और सिर्फ Adjective कर सकते हैं। तो फर्स्ट वन में भी फास्ट Adjective रहा क्योंकि आपने कार को मॉडिफाई किया, ऑलरेडी एक Noun है। सेकंड वन में भी फास्ट Adjective है बिकॉज आपने फूड को मॉडिफाई किया, ऑलरेडी एक Noun फॉर्म है।
लेकिन थर्ड स्टेटमेंट, यार तुम गाड़ी बहुत तेज चलाते हो। For example you drive fast, I drive fast, he drives fast. एक चीज यहाँ से रट लेना, मैं हक से कहूँगा, अंग्रेजी में वही बुरी बुरी आदतें जो हमें डाल दी जाती हैं कि एल वाई लगाकर एडवर्ब बनती हैं। भाई आप डिक्शनरी में चेक करें, authentic dictionaries, Google results authentic हर बार नहीं होते। अंग्रेजी में फास्टली जैसा कोई भी शब्द नहीं आता, आप में से कई लोग जानते हैं। इंग्लिश में फास्टली जैसा कोई शब्द होता ही नहीं है, और कंपेटिटिव इंग्लिश में एग्जाम्स में अगर फास्टली लिखा मिले तो इधर मत पढ़ो उधर मत पढ़ो, वो हंड्रेड परसेंट ब्लंडर है। अगर वो सिंगल एरर वाला है तो क्लिक करके आप आगे बढ़ सकते हैं। There is no such word fastly in English, ऐसा कोई शब्द है ही नहीं। टू बी ऑनेस्ट, बोलने वाला था फॉर्मल इंग्लिश, फॉर्मल छोड़ो इनफॉर्मल इंग्लिश में भी नहीं होता। फास्टली होता ही नहीं है। फास्ट खुद Adjective है, फास्ट खुद एडवर्ब है। सर पता कैसे चलेगा? वही तो दिखा रहा हूं, काम करवा लो उससे। गाना अच्छा गाए तो सिंगर कह दीजिएगा, डांस अच्छा करे तो डांसर कह दीजिएगा। और नीरज चोपड़ा जी को हमने अभी अभी जाना क्योंकि वो अच्छे सिंगर हैं, डांसर हैं, पॉलिटिशियन हैं, म्यूजिशियन हैं। नहीं नहीं, जो काम करते हैं उसके नाते जानते हैं, तो काम करवा लीजिए, हम जान जाएँगे है क्या। Fast car adjective, fast food adjective. यार तुम गाड़ी बहुत तेज चलाते हो, यू ड्राइव फास्ट। अब you pronoun है, आई Pronoun है, ही she pronoun है, रवि Noun है, एक ही बात है। लेकिन यहाँ पर मैंने आपको तेज नहीं बोला, और आप गाड़ी बहुत तेज चलाते हैं, चलाना वर्ब है और तेज चलाते हैं, ऑब्वियसली वर्ब को मॉडिफाई करने का काम सिर्फ और सिर्फ एक एडवर्ब कर सकती है। आई रिपीट, फास्टली जैसा कोई शब्द नहीं होता तो दिमाग में गलती से भी आए तो उसको हटा दीजिएगा। और जैसे adjectives की डिग्री हो सकती है, वैसे adverbs की भी डिग्री होती है। भाई थोड़ा जल्दी कर लोगे काम, मेरे को सुबह पनवेल निकलना है, जल्दी करो। In that case can you work a little bit faster, क्या आप थोड़ा ये काम जल्दी कर सकते हैं? अभी भी आपको फास्ट नहीं बोला, क्या आप ये काम कर सकते हैं? अगर आप एडवर्ब हटा भी दोगे, एडवर्ब हटाइए, आई ड्राइव, मैं गाड़ी चलाता हूं, पर मैं थोड़ा तेज गाड़ी चलाता हूं। कैन यू वर्क, काम कर सकते हैं, थोड़ा तेज काम कर सकते हैं। इसके आस, इस केस में आपके काम करने का तरीका दिखाया है। और वर्क यहाँ पर वर्ब है, मॉडल्स के साथ हमेशा वी वन आती है, और जब आप वर्ब को मॉडिफाई करोगे तो वो काम सिर्फ और सिर्फ एक एडवर्ब का हो जाता है। वैसे समझ में आया हो ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्पल आराम से देख लेंगे, पर आई होप यही हिंट है सेंटेंस की नीड के हिसाब से। अगर आपने Noun को मॉडिफाई किया है तो आप Adjective हैं, Pronoun को मॉडिफाई किया तो आप Adjective हैं, पर आपने verb, adverb, preposition, conjunction, ETC को मॉडिफाई किया है तो सिर्फ और सिर्फ एडवर्ब ये काम कर लेती है। रट कर ना आए घर से। फास्ट का मतलब तेजी दिखाने से होता है, फास्ट का मतलब स्पीड दिखाने से होता है, दुनिया जानती है। फास्ट का मतलब चिपके रहने से भी होता है। आई रिपीट, फास्ट मतलब इंग्लिश में फर्म भी होता है, चिपके रहना। याद है फ्लाइट में हम बैठे हो या फिर सुना हो, फास्टन योर सीट बेल्ट्स, I repeat, fasten your seat belts. अपनी कुर्सी की पेटी बाँध लीजिए, ना कि अपनी कुर्सी की पेटी तेज कर दीजिए। उनमें क्या स्पीड है, वो थोड़ी भाग रही है कि उनको हम तेज कर देंगे, पर कस कर बाँध लीजिएगा, यानी कि वो डटी रहे। अगर थोड़ा बहुत टर्बुलेंस आएगा तो आपको गिरना नहीं उस केस में, खुद को संभाले रखना होगा। फास्ट इंग्लिश में फर्म भी होता है, चिपके रहना, दृढ़ रहना, बने रहना, डटे रहने के सेंस में भी फास्ट का इस्तेमाल करते हैं। एक इडियम आप शायद जानते हो, नहीं तो मेरे कहने से याद रखिएगा, हार्ड एंड फास्ट। जैसे ऑलमोस्ट सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में इन जनरल हम लोग डेली यूनिफॉर्म पहन के जाते हैं मंडे टू फ्राइडे, अच्छी बात है। सर सैटरडे को भी जरूरी है क्या कि हम सैटरडे को भी यूनिफॉर्म पहन के आए? सैटरडे को तो कैजुअल क्लोथ्स में आ सकते हैं ना, तो ऐसा कुछ नहीं बेटा आना पड़ेगा। सर ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट है क्या? ये बहुत कॉमन सी लाइन है, कई लोग आप में से जानते हैं, जो नहीं जानते हैं ध्यान रखना, बहुत कॉमन लाइन है। सर ये कोई हार्ड एंड फास्ट है क्या, मतलब बहुत ही ज्यादा जरूरी है क्या? हार्ड एंड फास्ट का मतलब हो जाता है स्ट्रिक्ट, जो चीज फॉलो होगी वो चीज हार्ड एंड फास्ट है, क्योंकि आपको डटे रहना है। आपके कमरे में ऊपर जब घर बनता है, सीलिंग डलती है, आपकी छत डलती है, इन शॉर्ट पंखे लटकाने के लिए जगह पहले से ही छोड़ दी जाती है। फाइन, तो मुझे पंखा लटकाना है, मैंने लगा दिया वहाँ पर। कई बार ऐसा होता है कि हमने जगह नहीं छुड़वाई, पर अब काम आ गया, अब मुझे पंखा लटकाना है। अब पंखा कोई छोटी मोटी चीज तो है नहीं कि आप उसको टेप से बाँध देंगे, तो उस केस में फास्टनर लगाया जाता है। आई रिपीट, उस केस में फास्टनर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कूल करने वाला कूलर, हीट करने वाला heater, leader, manager, dancer, singer, teacher, ETC. उस केस में चिपके रहने वाला फास्टनर हो जाता है। तो ऊपर दीवार में थोड़ा सा, ऊपर छत में थोड़ी सी ड्रिल करते हैं, उसमें उस फास्टनर को लगा देते हैं, फिर उसको थोड़ा वाइड कर देते हैं अंदर से। शायद आपके घर में हो तो देखना, या पिताजी से पूछेगा, उनको पता है। और वो डटा रहता है वहीं पर दृढ़, उसके नीचे आप पूरा पंखा टांग देते हैं, जो ड्रिलिंग थी नहीं पहले, छत में जगह नहीं थी, फिर भी आपने बना दी, और वो पंखे को होल्ड करे रहता है। तो इंग्लिश में होल्ड करने के सेंस में भी फास्ट आता है। सर वो एक वो भी तो होता है फास्ट, आज मेरा फास्ट है, आज भाई दुर्गाष्टमी है, आज रामनवमी है, सर आज मेरा फास्ट है, वो भी तो होता है एक। अगर लॉजिकली सोचें तो आप उसको डिराइव कर सकते हैं। नीचे मैंने लिखा है हमारा तो भाई नौ दिन का फास्ट है, नवदुर्गा है तो हमारा तो नौ दिन का फास्ट है, वो भी तो यही होता है। अपने नियम कानून इंद्रियों पर कंट्रोल करना, डटे रहना, ये नहीं कि सामने गोलगप्पे वाला दिखा चलो फास्ट तो बाद में रखते हैं, भैया कैसे दिए। ऑब्वियसली आपको खुद पर कंट्रोल करना होगा, आपको खुद के नियम कानून पर डटे रहना होगा, वही नाउन फॉर्म आपकी व्रत फास्ट हो जाती है। आई होप आपने क्लियर क्लैरिटी इन चीजों में देखी होगी, मैंने बहुत आसानी से बोल दिया। फास्ट एडजेक्टिव है, कार को मॉडिफाई किया, फास्ट adjectives है, फूड को मॉडिफाई किया जो दो, दोनों ऑलरेडी Noun है और Noun को मॉडिफाई adjectives ही करते हैं। यार तुम गाड़ी बहुत तेज चलाते हो, भाई तुम लिखते बहुत तेज हो, यार तुम खाना बड़ा जल्दी खाते हो। आपने सारे Verbs को मॉडिफाई किया है और वर्ब को मॉडिफाई एडवर्ब करती है। रिमेंबर, फास्टली नाम का कोई भी शब्द नहीं होता English में। हाँ भाई थोड़ा जल्दी काम कर लोगे प्लीज, मुझे घर जाना है। उस केस में can you work a little bit faster. अब वर्क वर्ब है को मॉडिफाई कराओगे एडवर्ब कर लेती है। फास्ट का मतलब दृढ़ और डटे रहना भी होता है। हाँ, फास्ट एज अ Noun आप व्रत को भी कह देते हैं, जिसका रीजन मैं आपको लॉजिकली मार्क कर दिया कि वो डटे रहना अपने आप पर कंट्रोल करने के सेंस में आ जाता है। एक एग्जाम्पल था, एक मात्र एग्जाम्पल नहीं था। चार छह लाइन लिखें, जरा नोटिस कीजिएगा। यार ये जो कोकोनट है, कोई भी चीज है, ये बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है। अब उस केस में कोकोनट हार्ड है, मैं कह रहा हूं ये पेन मैं खरीद के लाया, बहुत ज्यादा हार्ड है, आप इसे तोड़ नहीं सकते, तो पेन Noun है, कोकोनट Noun है, और उसको तोड़ने की बात आएगी, यार ये तो बहुत हार्ड है, बहुत टेस्टी है, बहुत ज्यादा महंगा है, वो सारी चीजें कोकोनट को मॉडिफाई करेंगी। और कोकोनट Noun है को मॉडिफाई करने adjectives आ जाते हैं। हाँ, अगर आपको दिखाना ये तो बहुत ज्यादा हार्ड है, उस केस में बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, सॉन्ग्स में भी सुना होगा आपने, वो काम फिर एक एडवर्ब कर लेती है adjectives को मॉडिफाई करने के लिए। तो रियली एडवर्ब है, पर फास्ट यहां पर, I am sorry, hard यहां पर adjectives है किसी Noun को मॉडिफाई करने के सेंस में। लेकिन you have to bang the door hard to shut it. भाई दरवाजा ऐसे नहीं लगता, वो आपको बहुत तेज उसको शट करना पड़ेगा तभी जाकर लगेगा, वो आपको बहुत तेज उसको हिट करना होगा तब जाकर लगेगा। तो you have to bang the door, आपको उसमें धक्का देना है, पुश करना है, और थोड़ा तेजी से पुश करना पड़ेगा, थोड़ा ताकत लगा के करना पड़ेगा, ऐसे प्यार से वो बंद नहीं होने वाला। अब यहां पर दरवाजे को हार्ड नहीं बोला कि दरवाजा बहुत हार्ड है, पर ये काम आपको थोड़ा, जैसे आप ही से कहा जाता है बेटा पढ़ना है पढ़ लो, सिलेक्शन हो जाएगा, work hard if you want to succeed in examinations. अगर आपको सफल होना है तो you need to work hard, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और वर्क वर्ब है को मॉडिफाई करने के चक्कर में एडवर्ब हो जाएगा। बैंग द डोर वर्ब है, शट द डोर वर्ब है, और वर्ब को मॉडिफाई करने का काम एडवर्ब का हो जाता है। तो हार्ड English में adjectives है, हार्ड English में एडवर्ब भी होती है। एक और शब्द होता है हार्डली, मैं अलग वीडियो में समझाऊंगा, उनका खुद का डेटाबेस है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक शब्द है। सर वो आपने हार्ड तो बता दिया, हार्डली नहीं बताया, वो भी तो एडवर्ब होती है, उसका मीनिंग ही चेंज हो जाता है। Hardly is used in a negative sense, बहुत आराम से आप पढ़ लेंगे, पर उसको भी इसमें ऐड मत करो। एटलीस्ट हार्ड चाहे adjectives हो चाहे एडवर्ब हो, मीनिंग सेम होता है। हार्डली का मीनिंग नेगेटिव सेंस में चला जाता है, ना के बराबर, मुश्किल से बस आंख लग पाई थी तब तक उसका फोन आ गया, वहां पर कोई हार्ड सेंस दिखाने का काम नहीं है, तो उसको मैं सेपरेटली दिखा दूंगा। हाँ, हार्ड खुद एडवर्ब है, हार्डली भी एडवर्ब होती है, पर उसका कॉन्टेक्स्ट अलग है, बाद में बात करते हैं।
फास्ट कार अभी आपको बताया, फास्ट Adjective है क्योंकि कार Noun है, तो फर्स्ट वन फास्ट Adjective, लेकिन वेरी फास्ट, यार तुम गाड़ी बहुत तेज चलाते हो, उस केस में फास्ट ड्राइव को मॉडिफाई करने के चक्कर में एक एडवर्ब हो जाएगी। अच्छा यहां बात करते हैं, an outside light is a very good idea for our house. अरे बाहर से नेचुरल रोशनी आ रही है तो इससे बेहतर क्या हो सकता है। लाइट यहां पर Noun है ऑब्वियसली, Sentence का सब्जेक्ट भी है, और हाँ आर्टिकल के साथ भी लिखा हुआ है, तो वैसे भी Noun, Noun हो गया वो लाइट, बाहर से आने वाली रोशनी आपने कह दी, और बाहर से आने वाली रोशनी तो आउटसाइड यहां पर ऑब्वियसली एक Adjective होगा बिकॉज Noun को मॉडिफाई किया। रोशनी लाइट कौन सी है, ट्यूबलाइट वाली नहीं, वो एलईडी वाली नहीं, वो हेलोजन वाली, अरे नहीं नहीं, नेचुरल लाइट की बात कर रहा हूं। नेचुरल लाइट, नेचुरल तो वैसे भी Adjective ही है, आउटसाइड लाइट तो आउटसाइड भी Adjective हो जाएगा। क्यों? आपने किसी Noun को मॉडिफाई किया। Outside light is a good idea for our house. बढ़िया, ठीक है, थोड़ा सा फिर चलते हैं, आओ जरा घूम के आते हैं। लेट्स गो आउटसाइड, चलो फिर बाहर चलते हैं अपन लोग, आज शाम को बाहर खाना खाने चलते हैं। आई वेंट, मैं गया तो था, कहाँ गया था? बाहर गया था, क्यों गया था वो अलग बात हो जाएगी। अब आपने वर्ब को मॉडिफाई किया है, पहली बात तो उसमें कोई Noun है नहीं, सन है, पर सन को मॉडिफाई थोड़ी किया है, आउटसाइड सन, बाहर वाला सन, तो मेरी पॉकेट में कौन सा सन रखा हुआ अंदर वाला। पर हाँ हम लोग गए थे, हम लोग थोड़ा बाहर गए थे खाना खाने के लिए, ये करने के लिए, वो करने के लिए, और वर्ब को मॉडिफाई करोगे तो वो काम एडवर्ब कर देती है। तो light, I am sorry, hard adjective है, हार्ड एडवर्ब है, Sentence में उसकी फंक्शनैलिटी के हिसाब से। जो लोग मुझसे रेगुलरली कनेक्टेड हैं, मैंने तो हमेशा कहा शब्दों का मीनिंग याद करना Vocabulary है, उस Sentence में उसका फंक्शन क्या है वही एक ग्राम, Grammar का पॉइंट दिखा सकता है कि Grammar क्या है, Sentence में उसका फंक्शन क्या है। शब्दों का मीनिंग याद करने से हमेशा Vocabulary जाती है। आई वेंट आउटसाइड, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, मैं गया था, बाहर गया था, एडवर्ब है, लेकिन बाहर वाला इंसान घर कैसे आ सकता है, बाहर वाला कूलर अंदर थोड़ी रख देंगे, कूलर Noun है, इंसान Noun है, को मॉडिफाई करोगे Adjective हो जाता है। मंथली English में दोनों काम कर लेता है। अ, तुम्हारी मंथली इनकम कितनी है, आपकी मंथली सैलरी कितनी है, सैलरी Noun है, चेक Noun है, इनकम Noun है, और उस केस में अगर आप मंथली कहोगे तो ऑब्वियसली मंथली Adjective होता है। डिक्शनरी में चेक कीजिए, एल वाई लगाकर भी Adjective है और आउटसाइड में कोई एल वाई नहीं है, एडवर्ब है। फास्ट में एल वाई लगी नहीं सकती। हार्ड खुद एडवर्ब है, हार्डली भी होती है पर मीनिंग चेंज हो जाता है, हार्ड भी एडवर्ब होती है। तो एक तो वो एल वाई वाली कहानी दूर रखिए, आप मैच्योर हैं, अभी स्कूल में नहीं है, और यदि हैं तो एक्स्ट्रा पढ़ के चलो, चीजें कभी भी काम आती हैं। लेकिन my company pays me weekly, भाई हमें तो सात दिन का पेमेंट मिलता है। My company pays me monthly, हमें तो भैया महीने भर का पेमेंट मिलता है, नहीं हमें तो सीधी साल भर की सैलरी आती है। For example they pay me quarterly, they pay me six yearly, Six monthly, I am sorry, they pay me yearly भी हो सकता है। वो लोग मुझे साल भर का पेमेंट देते हैं, हफ्ते भर का देते हैं, महीने का देते हैं, तीन महीने का देते हैं, छह महीने का देते हैं, जो भी आप कहोगे। तो पे तो करते हैं, पर महीने में एक बार पे करते हैं, हफ्ते में एक बार पे करते हैं, छह महीने में एक बार पे करते हैं। अब पे करना वर्ब है, तो मॉडिफाई करोगे आंसर एडवर्ब से आ जाता है। आई होप थोड़ा बहुत क्लियर होगा और एग्जाम्पल देख लेंगे, पर कॉन्सेप्ट एक ही है। आई होप क्लियर होगा। आशा करता हूं कि अगर उस चीज ने नाउन को मॉडिफाई किया है तो आप एडजेक्टिव हैं, और अगर आपने किसी वर्ब या एडवर्ब या एडजेक्टिव को मॉडिफाई किया है तो वो काम सिर्फ और सिर्फ एडवर्ब कर लेती है। आइए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। फास्ट को तो मैंने बहुत बार दिखा दिया, फिर भी एक सेंटेंस देख लो। Modern man lead a fast life. आजकल दुनिया बड़ी भाग दौड़ वाली जिंदगी हो चुकी है। तो याद है एम्बीडेक्स्ट्रस, वीरू सहस्त्रबुद्धे था, three idiots, virus, life is a race. अगर आगे नहीं भागोगे, I am sorry, तो कोई और आपको पीछे छोड़ जाएगा। Fine, life is a race. तो जिंदगी आजकल भाग दौड़ भरी हो चुकी है। लाइफ नाउन है, को मॉडिफाई करोगे वो काम एडजेक्टिव कर लेता है। लेकिन he drove the car fast, पापा इसने बहुत तेज गाड़ी चलाई थी, नहीं झूठ बोल रहा है, इसने बहुत तेज गाड़ी चलाई थी, तो गाड़ी चलाई थी वर्ब है, को मॉडिफाई करने का काम एडवर्ब कर लेती है। तो वर्ब के साथ हमेशा एडवर्ब आ जाती है। हाफ एडजेक्टिव है, एडवर्ब है। नहीं, हमने तो हाफ को कभी एडवर्ब की नजर से देखा ही नहीं, क्योंकि हमें तो रटाया गया था कि एल वाई लगाकर एडवर्ब बनती हैं। इनमें से तो आपने इतनी सारी बता दी, एक भी नहीं है, अभी और भी आएंगी। None of those has L Y, पर उनमें से ऑलमोस्ट सारी की सारी एडवर्ब है, प्लस एडजेक्टिव भी है। हाफ जज करा लो, काम करा लो। ईच ऑफ अस, हम में से हर एक के पास हैज ओनरशिप। ओनरशिप नाउन है, फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, ओनरशिप नाउन में जाती है। शिप वाले कहानी, शिप खुद नाउन है। Each of us has ownership in this company. इस कंपनी में हमारा भी हिस्सा है, हमारी भी हिस्सेदारी है। अच्छी बात है, ओनरशिप नाउन है। नहीं नहीं पूरी नहीं है, ऐसे कोई मालिक थोड़ी हम, पर आधी हिस्सेदारी तो हमारी भी है। हाफ एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव किसको मॉडिफाई करते हैं? नाउन को। तो नाउन को मॉडिफाई किया इसीलिए एडजेक्टिव है। ओनरशिप नाउन है, को मॉडिफाई करने का काम एडजेक्टिव कर लेता है। पता नहीं क्या कर रहा है यार, समझ ही नहीं आ रहा, ऐसा लग रहा है टिकटॉक का वीडियो बना रहा है, आधा हंस रहा है आधा रो रहा है। ऐसे ही होता है टिकटॉक पर, वो तेरी प्यारी प्यारी अखियां बड़ी वायरल हुआ था, हाफ फेस से रो रहे थे, हाफ फेस से हंस रहे थे। I swear मुझे खड़े खड़े ये एग्जाम्पल याद आ गया और ऐड कर दिया कि he was half crying half laughing. इधर से वो हंस रहा था, इधर से वो रो रहा था, जो भी है। क्राई वर्ब है, I am sorry, laughing verb form है। He was crying, he was laughing, वो हंस रहा था, रो रहा था, पता नहीं ऐसा लग रहा था हंस भी रहा था रो भी रहा था, थोड़ा बहुत हंस रहा था थोड़ा बहुत रो रहा था, आधा हंस रहा था आधा रो रहा था। क्राई को मॉडिफाई करोगे तो वर्ब है, वर्ब को मॉडिफाई करने का काम सिर्फ और सिर्फ एडवर्ब कर सकती है। हाफ यहां पर भी एडवर्ब है बिकॉज आपने किसी नाउन को नहीं, वर्ब को मॉडिफाई किया। आई होप आप जानते हैं कि when you say I am an Indian person, I am an Indian teacher for example, I I love Indian music, उस केस में म्यूजिक Noun है और इंडियन Adjective है। Indian people, Indian culture, Indian music, Indian tradition, Indian custom और ऐसे अनगिनत एग्जाम्पल। तो पीपल Noun, इंडियन Adjective है। और उसी केस में she is Spanish, वो अच्छी है, बुरी है, पैसे वाली है, गरीब है, स्पेनिश है, फ्रेंच है, इंडियन है, अमेरिकन है, जर्मन है, ऑब्वियसली स्पेनिश Adjective का काम करेगा। आर्टिकल होता तो Noun में आ जाता I am an Indian के केस में, पर नहीं, उसके पिताजी ये हैं, माताजी वो हैं, हाफ स्पेनिश है, हाफ फ्रेंच है, और वापस वही कहानी, adjectives को मॉडिफाई करने का काम एडवर्ब कर लेती है। शी इज फ्रेंच, नहीं वो तो फ्रेंच है ना, वो अमेरिकन है, ऑस्ट्रेलियन है, फिर से एक Adjective को मॉडिफाई करने का काम एडवर्ब कर लेती है। आई होप आपके दिमाग में ये बात आ चुकी है कि हाँ यार ये तरीका सही है, चेक करा लेते हैं किसको मॉडिफाई किया है, उसी के अकॉर्डिंग Grammar बनती है। रटने से तो कभी कोई लिस्ट कंप्लीट हो ही नहीं पाएगी। स्ट्रेट एडवर्ब है, Adjective भी है। Straight down the ground for maximum, Virender Sehwag. Don't expect to get a straight answer from her. क्या लगता है आपको सीधा सीधा जवाब मिल जाएगा? सोचना भी मत। आंसर Noun है, वर्ब का ऑब्जेक्ट है, गेट एन आंसर, आर्टिकल भी लगाया और आर्टिकल Noun के साथ आता है, और सीधा जवाब तो उससे कभी मिलता ही नहीं, हमेशा उसका टेढ़ा मुंह रहता है, हमेशा उसने टेढ़ा जवाब दिया। एनीथिंग सच। आंसर Noun है, को मॉडिफाई कराओगे तो जो भी शब्द होगा ग्रामेटिकली उसको Adjective ही होना पड़ेगा। भाई हम तो जा रहे हैं, सीधे घर जाएंगे, इसमें आपने सीधा किसी Noun को मॉडिफाई नहीं किया, सीधा सीधा जवाब, जवाब Noun है, पर यहां तो Noun है भी नहीं। वी वेंट स्ट्रेट होम, हम सीधे घर पहुंच गए, फिर सीधा घर गए थे, हम नहीं रुके कहीं रास्ते में। अब हम लोग गए थे, घर गए थे, सीधा घर गए थे। आप वर्ब को मॉडिफाई करेंगे, वो काम सिर्फ और सिर्फ एडवर्ब कर सकती है। आई होप बहुत सिंपल वे में है और इससे ज्यादा डिफिकल्टी बनाए भी ना, नहीं तो वो रटने में आएगी और आप रटोगे तो Sentence में नुकसान आपको होगा, रटकर कभी Grammar नहीं बनती, to be honest. Just English में वैसे तो Noun भी है, Adjective भी है, एडवर्ब भी है, बहुत सारे काम कर लेती है, वो वाली एडवर्ब है। दो सैंपल दिखाता हूं। द ट्रेन लेफ्ट, अरे यार अभी अभी तो गई, अभी अभी गई है just. The train just left. अब इस केस में गई है, ट्रेन को तो मॉडिफाई आपको भी दिख रहा होगा नहीं कर रहे हैं, पर गई, अरे जस्ट अभी अभी गई है यार, जस्ट अभी गई है, उस केस में जस्ट जाने को मॉडिफाई कर रहा है। पापा कहाँ हैं? ऑफिस गए, वो तो जस्ट अभी गए थे। जस्ट वर्ब को मॉडिफाई करेगा, सीधा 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 आंसर है एडवर्ब। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, मेरा दिमाग कहाँ था। The train left, it just left, अभी अभी गई है, उस केस में वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब है।
लेकिन भगवान सच्चा है, भगवान सत्य है, भगवान एक है, भगवान अच्छा है, भगवान ऐसा है वैसा है, जो भी आप कहिएगा, जस्ट वो शब्द है जिससे जस्टिस बनता है। इसकी हिंदी वही है जो मैंने पहली बार बोली थी, गॉड इज जस्ट। आप झूठ बोल सकते हैं, मैं झूठ बोल सकता हूं, वो थोड़ी बोलेगा। तो सर्वशक्तिमान ईश्वर एक, भगवान सच्चा है, उसके यहां देर है अंधेर नहीं है। तो जब आप गॉड के बारे में कुछ भी कहोगे, जैसे she is beautiful adjective है, ही इज रिच adjectives है, I am fine adjectives है, एंड गॉड इज, भगवान कैसे हैं, भगवान सच्चे हैं, सही है, जो भी आप कहिएगा उस केस में जस्ट चूंकि गॉड को मॉडिफाई करेगा, वो काम सिर्फ और सिर्फ एक adjectives ही कर सकता है। आई होप क्लैरिटी होगी। एक स्लाइड और देख लेते हैं। लेट इंग्लिश में adjectives भी है। अरे यार, इनमें से एक में भी एल वाई तो लगी नहीं है, और मेरे को तो रटा था बचपन से कि एल वाई लगाकर एडवर्ब बनती है। हम्बल रिक्वेस्ट, आई होप आपको क्लियर ही होगा, बेहतर लग के कि उसको दूर रखिए। बहुत सारे शब्द हैं, अनगिनत शब्द हैं, थाउजेंड्स ऑफ वर्ड्स इंग्लिश में हो सकते हैं जिनमें एल वाई नहीं है, पर वो सारी की सारी एडवर्ब है। तो वो थीम यहां से लेके चलो। लेट adjectives है, एडवर्ब है, मेरे को नहीं पता, सेंटेंस दिखा देगा। Uh, the meeting is scheduled for preposition, evening noun है, कोई भी प्रहर हो सकती है, मॉर्निंग, इवनिंग, तभी तो गुड मॉर्निंग होती है। आई रिपीट, गुड मॉर्निंग होती है बिकॉज मॉर्निंग नाउन है और नाउन को मॉडिफाई करने adjectives ही आते हैं। तो गुड मॉर्निंग, बैड मॉर्निंग, जो आप कहोगे उसमें आते हैं। The meeting is scheduled for evening, good morning, good afternoon, ETC, बहुत सारे शब्द हैं। और इवनिंग नाउन फॉर्म है, गुड गुड इवनिंग, जो भी आप कहोगे, गुड इवनिंग अच्छा एग्जाम्पल दिमाग में आया, तो गुड क्या है, adjectives. और लेट इवनिंग कहोगे तो लेट भी क्या हो जाएगा, adjective modifying the upcoming noun after this. हाँ, अच्छा एग्जाम्पल दिमाग में घूम रहा है। Good morning adjective, good afternoon adjective, good evening, जैसे good boy, good job, good evening, good adjective किसको मॉडिफाई करेगा, नाउन को, तो इवनिंग वैसे भी नाउन है। यार तुम रोज लेट आते हो, परेशान हो गया मैं तुम्हारे मारे। यू अराइव्ड, यू और ही एक ही बात है, एग्जाम्पल है वो। ही अराइव्ड, आया तो था, लेट आया था। अब उस केस में आना वर्ब है और वर्ब को मॉडिफाई एडवर्ब कर सकती है। मोस्ट इंग्लिश में adjectives है, मोस्ट इंग्लिश में एडवर्ब है। भाई this is the most expensive phone I have bought, phone noun है, महंगा है, सस्ता है, अच्छा है, पुराना है, नया है। अभी क्या मतलब धो के रखा है तो एकदम से मस्त नया लग रहा है। एक्सपेंसिव, थ्री इडियट्स ना होकर फिर हेरा फेरी, adjectives है बिकॉज आपने किसी नाउन को मॉडिफाई किया है। और गैजेट नाउन है, फोन नाउन है, एक्सपेंसिव है, adjectives हो गया। अरे भाई साहब बहुत एक्सपेंसिव है, सबसे महंगा तो यही है, इससे महंगा कोई आता ही नहीं है। अब बहुत ज्यादा महंगा है, महंगा adjectives है, को मॉडिफाई करने का काम एडवर्ब कर लेती है। तो आप हमेशा सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट ऐसे ही पाते हैं। She is the most beautiful girl, He is the most honest person और ऐसे कोई भी एग्जाम्पल। तो गर्ल Noun है, ब्यूटीफुल Adjective है, और मोस्ट वहां पर एडवर्ब रहेगा किसी Adjective को मॉडिफाई करने के लिए। लेकिन हाँ, ज्यादातर लोग बच्चों के साथ खेलना एंजॉय करते हैं। अब क्या है, पीपल, पीपल Noun है, एंजॉय वर्ब है, काफी आगे है, पर कुछ लोग एंजॉय करते हैं, सम पीपल, काफी लोग एंजॉय करते हैं, मैनी पीपल, ज्यादातर लोग एंजॉय करते हैं, most people enjoy playing with kids. अब इस केस में मोस्ट पीपल को मॉडिफाई कर रहा है, चाहे मोस्ट कुछ भी बना रहा है ग्रामेटिकली, पर इस गिवन स्टेटमेंट में पीपल Noun को मॉडिफाई करने के चक्कर में आपको सिर्फ और सिर्फ Adjective ही कहा जा सकता है। I hope मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, एक लिस्ट की तरह दिखा देता हूं कि चार शब्द यहां भी लिखे हैं, इसके अलावा बहुत सारे हैं। ऐसे कोई थोड़ी है सर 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 एक पेज और लिखा दो बस, जैसे अक्सर हम स्कूल में करते हैं, सर लिखा देना जरा, ये भी लिखा दो वो भी लिखा दो, यहां लिख लो ना, जो आपको इतना सारा बताया वो स्लाइड शो हो जाएगी, don't worry. जो इतना सारा बताया उसको लिख लीजिएगा कि जब भी आपको मॉडिफाई Noun को करना पड़े वो काम Adjective करेगा, जब आपको वर्ब को मॉडिफाई करना है तो वो काम एडवर्ब कर लेती है, जब आपको Noun को मॉडिफाई करना है तो वो काम Adjective करते हैं, पर जब आपको वर्ब, एडवर्ब, Adjective किसी भी पार्ट ऑफ स्पीच को मॉडिफाई करना है तो वो काम एडवर्ब कर लेती है। रटने का कॉलम है ही नहीं, रटोगे तो फास्टली मिलेगा, और फास्टली जैसा अंग्रेजी में कोई शब्द होता ही नहीं है। शुरू में भी कहा, अभी भी यही कह रहा हूं कि साथ आगे बढ़िएगा। नो वर्ड एग्जिस्ट्स, फास्टली जैसा कोई शब्द ही नहीं है। तो फास्ट खुद Adjective है, खुद एडवर्ब है, और ऐसी बहुत बड़ी लिस्ट जो आपको समझाई, और इनके अलावा बहुत सारे शब्द जो होते हैं टू बी ऑनेस्ट लिखे नहीं है, Adjective एडवर्ब का काम कर सकते हैं। चार लिखे आप नजर डाल लो, क्लोज हो सकता है, डेली रोज यूज करते हैं अपन, early, fair, far, fast, free, hard, high, late, like तो इंग्लिश में सब कर लेता है, लाइक Noun है, लाइक Adjective है, लाइक एडवर्ब है, लाइक प्रीपोजिशन है, लाइक कंजंक्शन है, लाइक सब काम कर लेता है, ऐसा कुछ है ही नहीं जो लाइक ना करे। Likely adjective adverb, live adjective adverb, long, low, right, wrong, etc. और फिर वही कहानी, इनमें से कितने शब्द हैं, अर्ली, डेली तो नहीं कहूंगा मैं एलवाई लगाकर बनाया, क्योंकि डेली में से एलवाई हटाओगे तो डे बचेगा, अगर अर्ली में से एलवाई हटाओगे तो वैसे अर बचेगा, ऐसा कुछ होता ही नहीं है। तो ये वो नहीं है कि ब्यूटीफुल का ब्यूटीफुली, ऑनेस्ट का ऑनेस्टली, केयरफुल केयरफुली, वो एलवाई लगाकर नहीं, उनकी शक्ल ही खराब है बेचारे, एलवाई है उनके पीछे। I hope likely को छोड़ दूं, इनमें से एक भी शब्द में एलवाई नहीं है, पर सारे के सारे Adjective भी हैं और ये सारे के सारे एडवर्ब भी होती हैं।
कंक्लूड वही करना चाहूँगा अपने शब्दों के साथ ही कि अगर आपने इन शब्दों को Noun को मॉडिफाई कराया है, इन शब्दों से Noun को मॉडिफाई कराया है, so they will be adjectives in English, quite logical answer. पर अगर इनसे आपने किसी verb, adverb, preposition, conjunction, sentence को मॉडिफाई कराया है तो वो काम एडवर्ब कर लेती है। शिकायत है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। फिनिशिंग दिस वीडियो, मिलते हैं आपसे जल्द नई वीडियो में। मेरे साथ पढ़ सकते हैं आप एसएससी के किसी भी एग्जामिनेशन के लिए, इसके अलावा यूपीएससी, सीडीएस, डिफेंस और किसी अदर एग्जामिनेशन के लिए भी। On my app english by Kapil Dev Sharma same नाम से, ट्राई टू डाउनलोड नाउ। एक बार आप चेक कर सकते हैं, आपको बहुत कुछ मिल जाएगा। जो बैच है अभी स्टार्ट हुआ है, कंप्लीट English Grammar पढ़ाई जाएगी बहुत सारी Vocabulary के साथ और प्रैक्टिस क्लासेस हर चीज की, आरसी, क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल्स, जो जो एग्जाम्स में आते हैं। लाइव क्लासेस हैं, रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल हैं, मिस कर दें तो बाद में देख सकते हैं, कितनी बार भी लाइव डाउट पूछ सकते हैं और नोट्स और पीडीएफ भी अवेलेबल है। एक बैच अलग से आपका है ग्रुप जिसमें 24/7 आप अपनी डाउट्स पूछ सकते हैं। So download the app now, english by Kapil Dev Sharma, अगले छह महीने के किसी भी एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए। और हाँ, आपका एग्जाम अगर अगले महीने भी है तो आप वीडियोज ऑन डिमांड पर सारे वीडियोज एक साथ एक्सेस कर सकते हैं। एक चार बजे फ्री क्लास रहती है, मैंने पहले भी कहा, would love to see you out there on Unacademy YouTube channel Bank Pro. Daily शाम को चार बजे कोई ना कोई प्रीवियस ईयर पेपर हम लोग पढ़ते हैं। साढ़े छह बजे Grammar की क्लासेस हैं, आठ बजे प्रैक्टिस सेशंस रहते हैं, पांच बजे शाम को bank and regulatory body stream में RBI grade B, RBI assistant, NABARD grade A जैसे रेगुलेटरी बॉडी एग्जाम्स की भी क्लास रहती है। Can catch me over there at Unacademy. Please join the Telegram channel with the same name english by Kapil Dev Sharma, आपको रेगुलर अपडेट्स वहां से मिलती रहेंगी। Can check my music channel, कुछ सॉन्ग्स हैं, टाइम मिला तो अपलोड कर दूंगा। ये भी तो रात सवा चार बजे रिकॉर्ड कर रहा हूं, सुबह सात बजे से क्लास लेते हुए। शो ऑफ नहीं है पर सच्चाई है। Can follow me on Instagram, can follow me on Twitter, can catch me on my Telegram channel with the same handle. Do, do, do join on my Telegram channel, जिससे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहेंगी with the same name english by Kapil Dev Sharma. Facebook आप चाहें तो देख सकते हैं। Unacademy पर प्लस एजुकेटर हूं in the banking stream, plus and verified educator हूं, एक बार आप चेक कर सकते हैं। मेरे साथ पढ़ने के लिए बैंकिंग और Unacademy की खास बात, उस पर्टिकुलर स्ट्रीम का सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप किसी भी टीचर से, किसी भी बैच में, किसी भी एग्जामिनेशन के लिए किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं within the same category, need not pay again and again. और सेम कोड लगाकर Kapil sir K A P I L S I R, आप Unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन पर, चाहे वो बैंक है, एसएससी है, यूपीएससी क्यों ना हो, फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट पा सकते हैं। शुक्रिया आप सभी का, थैंक यू सो मच। वापस कहना चाहूंगा, एक बार Playlist चेक कर लेना, हर चीज अवेलेबल है, जितना आप सोचेंगे शायद उससे ज्यादा। तो हो सकता है आपको बहुत चीजें ऐसी मिल जाएं जो आप जानते नहीं थे, एक्सपेक्टेड नहीं थे। Grammar, vocab, previous year papers और हर चीज मौजूद है। Thank you so much for being here, would love to see you in the upcoming video जो भी एडवर्ब के लिए रहेगा। और stay connected. Thanks a lot, be safe everyone here. Thanks a lot.